आज हम लोग इस Video में कोई सा भी क्रिकेट मैच होने वाली है और जब उसका pitch condition batting friendly हो, यानी कि पिच केवल बैट्समैन लोग को ही अधिक सपोर्ट करता हो, या फिर बोल सकते हो कि इस पिच पर रन ज़्यादा बनता हो, तो आप यहाँ पर किस प्रकार से Team बना सकते हो जीतने के लिए, उसी के बारे में बात करेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तो यहाँ पर सबके मन में एक ही बात आता है कि यदि Pitch Batting Friendly है तो हमें अपने Team पर केवल बैट्समैन लोग को ही ज़्यादा रखना चाहिए और सभी कोई लगभग इसी प्रकार से Team बनाते हैं, जिसके कारण वे नहीं जीत पाते हैं। तो यदि आप भी इसी प्रकार से Team बनाते हो इस कंडीशन में, तो आप भी कभी नहीं जीत पाओगे। तो यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि हमें इस कंडीशन में किस प्रकार से Team बनाना चाहिए। तो सिंपल सी बात यह है कि आपको अपने Team पर इस प्रकार से प्लेयर लोग का कॉम्बिनेशन रखना है, जिसमें टॉप ऑर्डर के बैट्समैन में से केवल कुछ को ही अपने Team पर रखें। और यहाँ पर एक बात को ध्यान देना, जो बैट्समैन अच्छा परफॉर्म कर रहा हो उसे तो अपने Team पर जरूर रखें, लेकिन साथ ही साथ जो बैट्समैन अच्छा नहीं चल पा रहा हो उसे भी अपने Team पर रखें। तो यहाँ पर ओवरऑल बोला जाए तो आपको लगभग अपने Team पर चार से लेकर के छः बैट्समैन लोग को ही रखना है। फिर उसके बाद ऑलराउंडर में से वैसे प्लेयर को रखें जो हर मैच में बैटिंग और बॉलिंग अच्छा से कर लेता हो। और वहीं बात करें बॉलर की, तो यहाँ पर आप वैसे बॉलर को अपने Team पर रखें जो बॉलर स्पेशली डेथ के ओवरों में, यानी कि अंतिम के ओवरों में बॉलिंग करता हो, क्योंकि लास्ट के ओवरों में एक या दो विकेट जाता ही है। और जो बॉलर केवल मिडिल ऑर्डर में बॉलिंग करता हो उसे अपने Team पर ना रखें तो ही अच्छा है। और यहाँ पर मेन बड़ी बात यह है कि आपको अपने Team के लिए captain and vice captain batsman लोग को ही रखना है, या फिर ऑलराउंडर लोग को भी रख सकते हो, लेकिन बॉलर लोग को मत रखना। ओके, तो इस प्रकार से आप batting friendly pitch के लिए एक बेहतर और अच्छा वाला Team क्रिएट कर सकते हो, या फिर अपने हिसाब से भी Team बना सकते हो। वैसे में और भी अच्छी बात है, क्योंकि आपका Team यूनिक बनेगा और जीतने का चांस भी बढ़ जाएगा। ठीक है, तो कोशिश करते रहो, कभी ना कभी आप भी जरूर जीतोगे। तो चलिए, Video पसंद आया हो तो लाइक कर देना, और यदि आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए जय जय, बाय बाय।